नमस्ते एंड वेलकम फ्रेंड्स, मैं फिर से आ गई हूँ आप लोगों के साथ में। और आज जो मैं आपको सुपर से भी ऊपर वाला लिक्विड बता रही हूँ ना, अगर आप लोग ये लिक्विड तैयार कर लेंगे तो जितने भी आपके सर्दियों के प्लांट हैं, नॉर्मली प्लांट इस समय पर जो भी आपके गार्डन में हैं, वो उनको किसी और लिक्विड खाद की या वैसे किसी भी खाद की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले इस खाद को बनाते समय आपको इतना देखिए, जैसे कि एक 20 लीटर की बाल्टी है जो पेंट की होती है ना वो, और इसको आधे से ज़्यादा मैंने इसमें पानी फिल कर लिया है। थोड़ी मैंने इसमें जगह छोड़ी है। तो सबसे पहले जी चीज़ हम इसमें डाल रहे हैं वो है बोन मील। आप इसमें बोन मील रफ वाला भी डाल सकते हैं, जो थोड़ा सा मोटा चूरा आता है ना वो सस्ता होता है, और ये थोड़ा सा पाउडर फॉर्म में है और आप इसको भी डाल सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम इसको इसमें डाल लेंगे। और जब भी कोई भी लिक्विड खाद आप बना रहे हो तो उसमें एक डंडा वगैरह ज़रूर रखिए। और देखिए इसमें से कितनी डस्ट इसकी उड़ी है। तो जब भी आप इस प्रकार के काम करें तो अपना फेस ज़रूर से कवर करें और थोड़ा थोड़ा इसको मिक्सअप करते चले। वैसे तो ये आप अगर इसको यूँ ही छोड़ देंगे ना तो तब भी ये तैयार हो जाएगा, लेकिन हम थोड़ा थोड़ा इसको मिक्स करते चलेंगे। इसके बाद में दूसरी जो चीज़ है वो भी दिखा रहे हैं हम आपको। तो दूसरी जो चीज़ है वो है सरसों की खली। ये सरसों की खली करीब मेरे पास इतने में मैं एक किलो डालूँगी और सिर्फ आपको शो करवाने के लिए मैं आपको ये दिखा रही हूँ। तो एक किलो के करीब इसमें सरसों की खली डालनी है। आधा किलो मैंने इसमें बोन मील डाला है। तो फ्रेंड्स इन जितनी भी चीज़ें, ये जो तीन चीज़ें हैं, इसके बाद में एक चीज़ और है वो भी मैं दिखाऊंगी। तो इन तीनों ही चीज़ों की जो ऑल डिटेल्स हैं, इनके जो गुण होते हैं, अवगुण होते हैं, जो भी चीज़ें हैं, फुल डिटेल सारी वीडियो मैंने सेपरेट सेपरेट बना रखी हैं। अगर आप लोग वो वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स चेक कर लेना, मैं आपको वहाँ लिंक दे दूँगी। और देखिए थोड़ी सी और डाल देते हैं। तो आपको ये वाली जो खादें जो मैंने अभी आपको दिखाई, ये आपको कैसी ख़रीदनी चाहिए, कहाँ से ख़रीदनी चाहिए, किस फॉर्म में ख़रीदनी चाहिए, इन सब पर पूरी फुल वीडियो बनी हुई है। अच्छी सी हिंदी में मैंने बनाई है, बहुत ही ईजिली आपको समझ में आ जाएगी। तो इसलिए इस वीडियो में मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रही हूँ, सिर्फ आपको एक नॉर्मल सी खाद बनाना सिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये जो खाद हमारी है, जैसे कि आज अभी मैं मैं ही मॉर्निंग में बना रही हूँ और नेक्स्ट डे सेम टाइम पर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो प्लांट में इसको थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा पानी जैसे देते हैं ना, उससे ज़रा कम आप अपने सभी प्लांट्स में डाल सकते हैं। या तो आप जिस बकेट बाल्टी से, बकेट से आप अपने प्लांट में पानी डालते हैं तो उसमें जैसे कि दस मग आपने पानी ले लिया तो दो मग आप इसके ले लीजिएगा और नॉर्मल जैसे पानी देते हैं तब आप अपने सभी प्लांट में इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही आप इसको अपने सकुलेंट में, कैक्टस में, फ्रूटिंग वाले में, सब्जी, साग सभी में आप यूज़ कर सकते हैं। और इस खाद की सबसे अच्छी बात जो है ना वो है कि ये फुल्ली ऑर्गेनिक है। किसी भी प्रकार की रसायन जो होते हैं वो हमने इस खाद में नहीं डाले हैं। तो अगर थोड़ी बहुत कम ज़्यादा मात्रा हो जाती है तो आपके प्लांट को किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं होगी। और जो नेक्स्ट चीज़ है, तीसरी चीज़ है, वो है गाय का सड़ा हुआ गोबर, मतलब काउडंग कंपोस्ट। और इसके बारे में भी मैंने सेपरेट वीडियो बना रखा है। और जो ये कंपोस्ट है ये मैंने ऑनलाइन नहीं मंगवाई है, जो बिल्कुल मेरे आंखों के सामने कहते हैं ना कि हमको मालूम है कि ये काव डंग कंपोस्ट है, वहाँ से मैंने ली है। और करीब इतनी बड़ी बकेट में मैंने आधा किलो बोन मिल डाला, एक किलो मैंने सरसों खली डाली और करीब दो से चार किलो के करीब, दो से चार के करीब मैं इसमें काउडंग कंपोस्ट डाल दूंगी। और जैसे कि मैंने कहा अगले दिन ये तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छा लिक्विड है, सुपर लिक्विड है। और जब हम किसी भी खाद को लिक्विड के रूप में प्लांट में देते हैं तो वो बहुत जल्दी आपके प्लांट को रिजल्ट देता है। आपके पास अगर गोबर खाद नहीं है तो इस प्रकार के जो कंडे होते हैं ना उपले, इनका चूरा बनाकर भी आप अपनी खाद बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये उपले जो हैं बहुत ज़्यादा ताज़े ना हो, कंडे जैसे कि पाँच दस दिन पुराने ना हो, करीब एक साल या दो साल पुराने हो तो ही आप इसको यूज़ करना, वरना आपके प्लांट उससे ख़राब होने लगेंगे। तो फ्रेंड्स ये थी छोटी सी वीडियो, बहुत ही आसानी से हर चीज़ मैं आपको सिखाती हूँ। और जैसा कि मैंने कहा कि फुल्ली हिंदी में मेरे वीडियोस होते हैं। और बोन मील के ऊपर इससे पिछला वाला वीडियो था कि बोन मील हमें कैसी यूज़ करनी चाहिए, कब, कहाँ, क्यों और कैसी लेनी चाहिए और किस लिए लेनी चाहिए। तो अगर आप लोग चाहें तो पिछला वीडियो मेरा देख सकते हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो बने रहिए हमारे साथ ऐसे ही आसान सी gardening के लिए। और मैं बहुत ही ईजिली आपको सब कुछ सिखाती हूँ। और सबसे अच्छी बात जो है, काफ़ी low budget and no budget के साथ में मैं आप लोगों को gardening करना सिखाती हूँ। जैसा कि लोग बोलते हैं ना कि gardening एक बहुत महंगा शौक होता है, महंगा वहंगा कुछ नहीं होता, हमको सिर्फ थोड़ी थोड़ी जुगाड़ करनी आनी चाहिए। तो फ्रेंड्स फिर से मिलेंगे नई टॉपिक नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए thank you and thanks for watching. और इसके अलावा कोई प्रॉब्लम हो तो मेरे साथ में शेयर करना। और अगर आप लोग मेरे पास से फेसबुक ग्रुप पर मेरे नहीं जुड़े हो तो वहाँ पर आप उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ध्यान रखिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, और वहाँ से आप डायरेक्ट जाके हमारा फेसबुक ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, अपने प्लांट के पिक्चर शेयर कर सकते हैं। तो thank you, thanks for watching. फिर से मिलेंगे नई टॉपिक नई जानकारी के साथ में। Bye bye.